जोडो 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 सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने मुझे लोक सभा में री इंस्टेट किया और पिछली बार जब मैं बोला पिछली बार जब मैं बोला तो शायद मैंने आपको थोड़ा कश्ट भी पहुँचाया क्योंकि मैंने इतनी जोरों से अदानी जी पे फोकस किया कि सिनियर नेता हैं शायद उनको थोड़ा कश्ट हुआ तो वो जो उनको कश्ट भी पहुआ है हुआ अभी कर्षोरा है वो जो कॉस्ट बाला है भी कर्षोराह, भी कर्षोरे अभी कर्षोराह… बोने कॉस्ट बूं तो बोजो कर्षोराह, बोने कि यह यहुआ है inka assessor है तो तो वो जो कश्ट हुआ उसका उसका असर शायद हुआ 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 तो इसके लिए मैं आप से माफी मांगता हूँ मगर मैंने सिर्फ सचाई रखी थी मगर मगर आज आज जो आज जो मेरे बीजेपी के मित्र हैं आज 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 आपको डनने की ज़रूत नहीं तो कि आज जो मेरा भाशन है और आप आज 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 कोई घबराने की जरूत नहीं है आज मैं अपना बाशन में जो भाशन है वो अदानी जी पे नहीं बोलने जा रहा हूँ तो आप रिलाज्स कर सकते हैं आप शान्त रह सकते हैं क्योंकि मेरा भाशन आज दूसरी डिरेक्शन में जा रहा है रूमी ने कहा था रूमी ने कहा था जो शब्द दिल से आते हैं वो शब्द दिल में जाते हैं तो आज मैं दिमाग से नहीं बोलना चाह रहा हूँ मैं दिल से बोलना चाह रहा हूँ और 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 मैं और मैं आज मैं आज आज आप लोगों पर इतना अक्रमन नहीं करूँगा मतलब एक दो एक दो गोले जरूर मारूंगा मगर इतना नहीं मारूंगा तो आप रिलाक्स कर सकते हैं ऐसे निर्दलिय इंडिपेंडन और जनता के हित में काम करने वाली अपने शेत्र में अपने महाराश्च्र के हित में मैं इस विपक्ष का नो कॉन्फिडेंट मोशन जो लाया इसका विरोध करती हूँ और हमारे आज सुबह से जबचे डिबेज चुरू हुई है बारा बजे से जबचे अगर हमने देखा तो विपक्ष अगर बात कर रही है ये नो कॉन्फिडेंट मोशन लाया ही इसके लिए गया था कि महिलाओं पे होते हुए अत्याचार जो हुए है मनीपूर में जो अत्याचार हुआ है उसके विरोध में उसके उपर चर्चा होनी चाहिए करके ये अव विश्वास प्रस्ताव ये सदन में लाया गया है हम महिलाओं ये पार्लिमेंट में बैठी हुई हम महिला मा फिर सांसद है जब ये सदन में हम बैठ कर देख रहे हैं सुबह से देख रही हूँ विपक्ष ने जितने ने भी इस पे कहा है सिरिफ मोदी जी इस दी ओनली टार्गेट और महिलाओं पे कहीं पर भी सानुबूती और महिलाओं के फेवर में एक भी शब्द ये विपक्ष का मुझे सुनाई नहीं दिया ये सदन में पार्लमिन में जब भी बोल रहे हैं मनीपूर में जो अत्याचार हमारी महिलाओं पे हुआ है वो अत्तीशे सबसे खराब जो ये हुआ है मनीपूर में उसका सभी ने निशेद करना चाहिए हम महिलाओं पुरुष हमारे भाई ये पार्लमेंट में जितने लोग प्रिप्रेजन करते हैं सभी ने इसका निशेद किया है पर विपक्ष को मेरा एक प्रस्न है चार तारिक को हुई हुई घटना को जुलाई के पार्लमेंट के एक दिन पहले वो पार्लमेंट के पॉपसली वो वीडियो को वाइरल करते हैं और हमें जब पत्रकार आके वो वीडियो दिखाते हैं मैडम यू नो अबाट इस वीडियो वाट इस आपने इन मनीपूर। प्लीज गिव अस सम बाइट और सम वीव आफ यॉस इसेड वीडियो वाट हापन इन मनीपूर। इड हापन ओनली इन फोथ फोथ चार में को हुई घटना को जुलाई में जब पार्लमेंट होता है एक दिन पहले एक पत्रकार आके वो न्यूस वीडियो हम लोगों को दिखाता है मैं मांग करती हूँ हमारी सरकार से कि जिसने भी यह पॉपस लिए वीडियो वाइरल किये और समाज में महिलाओं को इस सभागरमे लाकर उनकी बदनामी करने का जो काम विपक्षनी किया है इसके उपर चवकशी होकर इस पर जांच होनी चाहिए और उनको सजा मिलनी चाहि को खुले हां मीडिया में लाकर शोशल मीडिया में प्रचार प्रसार करने का जिनों ने काम किया उसका हम लोगों ने निशेद इस पार्लमेंट से करना चाहिए आज इस विपक्ष में इन लोगों ने लाई हुई कितनी सीरियस है अगर ये सीरियस है सर लास्ट वीक राजेस्तान में हुई हुई घटना के बारे में एक भी विपक्ष ने उसका उलेख नहीं किया सर जब एक महिला के साथ नाबालिक के साथ में अत्याचार होता है उसका रेप किया जाता इतनी बुरी तरीके से और कोईले मे डाल कर उसकी आंखरी सांस निकलने तक उसे जलाया जाता है और फिर जो बचता है उसे पानी में बाया जाता है सर मेरा प्रशन है इस विपक्ष को कि महिलाओं की इस्तमाल आप राजनिती के लिए किया जा रहा है महिलाओं को राजनिती का रोटिया बनाकर उस पे सेका जाने का इस्तमाल हमारी महिलाओं के नाम पर किया जा रहा है विपक्ष से ये प्रस्ण मेरा है कि अगर मनीपूर की महिलाएं हमारे लिए सभी के लिए सम्मानी निया है हमारे देश में रहने वाली हर महिला हमारे लिए हमारा मान सम्मान हमारा गर्व है क्योंकि हम भी वो महिलाएं मैं विपक्ष से पूछती हूँ कि अगर मनीपूर की महिलाएं आपको इतनी महत्वपूर न रखती हैं तो चार में को आपका डेलिकेशन वहाँ क्यों नहीं जाता तीन महिने के बाद पार्लमेंट चुरू होने के बाद आपके विपक्ष का पार्लमेंट का पूरी टीम बना कर आप वहाँ जाकर चौकशी के लिए क्या दिखाना चाहते हैं फोटो खीचने के लिए वीडियो बनाने के लिए उसकी मा के रोना दिखाने के लिए मैं पूछती हूं कि राजेस्थान में जहां पर विपक्ष की सरकार है, जब एक लड़की के साथ इतनी बुरी तरिये के से वहवार होता है, अत्याचार होता है, तो विपक्ष का डेलिकेशन आज तक राजेस्थान क्यों नहीं गया, पार्लामेन के विपक्ष के इन्होंने उत्तर देना चाहिए, ये मोधी जी को पूछते हैं, वो मौन क्यों है, मैं विपक्ष को पूछती हूं, राजेस्थान की घटना पे विपक्ष मौन क्यों है, बंगला में हुई हुई, बंगलादेश में, सोगरत काका, वी कॉल यू गूगल अंकल, इफ टुड़े वी गो महिलाओं पे चर्चा हो रही है, अगर पूर्शों को एक गंड़ा दिया जा रहा है, तो हम महिलाओं को एटलीस पांच साथ मिनेट तो देना ही चाहिए, सर लास्ट, सर लास्ट, सर हमारे आज MP, हमारे कलीग ने महाराश्ट्र से शरीकान जी ने हनुमान चालीसा इधर जी आज जब आप यहां पे हनुमान चालीसा का पठन कर रहे थे, सिर्फ मैने नाम लिया तक हनुमान चालीसा पठन करूंगी, तो घर से घसीट के 14 दिन जेल में और दो दिन लोक अप में रखा था, पर आज मोगी जी की सरकार है, ये पारलमेन में ऐसा अत्याचार कोई कि इसी पे करेगा नी, और स्टी महामंदल की महिलाएं, जब अपने हक के लिए डॉक्टर बाबा साइब अंबेटकर ने हमें लड़ना सिखाया है, अपने हकों के लिए रोड पे आकर अपनी आवाज बनना सिखाया है, वो ही आवाज जब महिलाएं, स्टी महामंदल की महारा में उठा रही थी तो वो महिलाओं को उठा कर लॉक अप में करीबन एक महिना उन्हें सड़ने के लिए फेग दिया गया था तब यह विपक्ष कहां गया था तब यह विपक्ष ने मौन धारन क्यों किया था यह चीजें भी इनको उत्तर देना चाहिए सिर्फ मनीपूर महिल बनाएं मैलाओं पे अत्याचार मैलाओं पे होने वाली पीडा यह इनका विशे नहीं सिर्फ मोदी जी का नाम है तो इनको विरोद करना है यही इनका अजेंड़ा बनाएं यह क्या नारा दे रिये कि इंडिया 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 ही मोधी जी को बनाई है इंडिया ने ही मोधी जी को ये पार्लेमेंट हाउस में ऐसे प्राइम मिनिस्टर लाई है आज भी इंडिया मोदी जी के साथ है ये विपक्स को मौन धारन किस विज़े पे रखा है इनको उत्तर देना ही पड़ेगा ये मेरा प्रश्ण विपक्स को है बस इतना ही कहती हूं सर मैलाओं का इस्तमाल राजनीत ही रोटियां सेखने के लिए नहीं है मैलाओं का सम्मान करना सीखे विपक्स के लोग